C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा नौ के लिए उर्दू की पाठ्यपुस्तक नवाए उर्दू भाग एक। आइए सुनते हैं नवाए उर्दू भाग एक का छठा सबक।
मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग। सफ़ा नंबर उनसठ। मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग। अठारह सौ चौरासी ईस्वी से उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी तक। मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग दिल्ली में पैदा हुए। उन्होंने इब्तिदाई तालीम मकतब में हासिल करने के बाद हिंदू कॉलेज से 1905 ईस्वी में बीए पास किया। 1907 ईस्वी में वो हैदराबाद गए और मुख्तलिफ़ मुलाज़मतों पर मामूर रहे और तरक्की करते करते असिस्टेंट होम सेक्रेटरी के ओहदे तक पहुँचे। 1919 ईस्वी में उन्होंने अपना सबसे पहला मज़मून रिसाला उफ़ादा आगरे में लिखा और 1923 ईस्वी से वो बाकायदा मज़ामीन लिखने लगे। उन्होंने तनक़ीद, अफ़साना, सवान हयात, माशरत और अखलाक हर मौज़ू पर कुछ न कुछ लिखा और अच्छा लिखा, लेकिन उनके मज़ाहिया मज़ामीन सबसे ज़्यादा कामयाब हुए। मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग के मज़ामीन सात जिल्दों में मज़ामीन फ़रहत के नाम से शाये हो चुके हैं। नज़्म का मजमुआ मेरी शायरी के नाम से छप चुका है। उसमें भी मज़ाहिया रंग नुमाया है। हंसने और हंसाने का कोई उसूल मुकर्रर नहीं हो सकता। तमाम मज़ाह निगार अपना अंदाज़ जुदा रखते हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग का भी एक मखसूस रंग है, जिसे अज़मतुल्ला बेग ने खुश मज़ाक़ी कहा है। खुश मज़ाक़ी में क़हक़हे के मवाक़े कम और तबस्सुम के ज़्यादा मिलते हैं। उनके यहाँ ऐसा इनबिसात मिलता है जिसे देर पा कहा जा सकता है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्ला बेग के यहाँ दिलचस्पी के कई सामान हैं। उनकी मज़ाह निगारी में दिल्ली के रोज़मर्रा और मुहावरात का लुत्फ़ पाया जाता है। वो अक्सर ऐसे मुहावरात और अल्फाज अपनी तहरीर में लाते हैं जो दिल्ली के लोग गुफ्तगू में इस्तेमाल करते हैं। ज़ेर नज़र मज़मून उनकी इन्हीं खुसूसियात का आईनेदार है। उसकी मज़ीद खूबी ये है कि इससे हमें उर्दू के एक बहुत बड़े अदीब और 19वीं सदी के हिंदुस्तान के एक बड़े शख्स मौलवी Nazeer Ahmed के बारे में बहुत सी बातें मालूम होती हैं जो और किसी तरह न मालूम हो सकें। सफ़ा नंबर साठ।
मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के मज़ामीन सात जिल्दों में मज़ामीन फ़रहत के नाम से शाये हो चुके हैं। नज़्म का मजमुआ मेरी शायरी के नाम से छप चुका है। उसमें भी मज़ाहिया रंग नुमाया है। हंसने और हंसाने का कोई उसूल मुकर्रर नहीं हो सकता। तमाम मज़ाह निगार अपना अंदाज़ जुदा रखते हैं। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग का भी एक मखसूस रंग है, जिसे अज़मतुल्लाह बेग ने खुश मज़ाक़ी कहा है। खुश मज़ाक़ी में क़हक़हे के मवाक़े कम और तबस्सुम के ज़्यादा मिलते हैं। उनके यहाँ ऐसा इनबिसात मिलता है जिसे देर पा कहा जा सकता है। मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग के यहाँ दिलचस्पी के कई सामान हैं। उनकी मज़ाह निगारी में दिल्ली के रोज़मर्रा और मुहावरात का लुत्फ़ पाया जाता है। वो अक्सर ऐसे मुहावरात और अल्फाज अपनी तहरीर में लाते हैं जो दिल्ली के लोग गुफ्तगू में इस्तेमाल करते हैं। ज़ेर नज़र मज़मून उनकी इन्हीं खुसूसियात का आईनेदार है। उसकी मज़ीद खूबी ये है कि इससे हमें उर्दू के एक बहुत बड़े अदीब और 19वीं सदी के हिंदुस्तान के एक बड़े शख्स मौलवी Nazeer Ahmed के बारे में बहुत सी बातें मालूम होती हैं जो और किसी तरह न मालूम हो सकें। सफ़ा नंबर इकसठ। Nazeer Ahmed ki kahani, कुछ मेरी और कुछ उनकी ज़ुबानी। मुसन्निफ़ मिर्ज़ा फ़रहतुल्लाह बेग।
मौलवी साहब का हुलिया सुनिए। रंग सांवला, मगर रूखा, कद खासा ऊँचा, मगर चौड़ान ने लंबान को दबा दिया था। दोहरा बदन, गदरा ही नहीं, बल्कि मोटापे की तरफ़ किसी कदर माइल। फरमाते थे कि बचपन में किसी कदर वर्जिश का शौक था। वर्जिश छोड़ देने से बदन जिस तरह मुरमुरों का थैला हो जाता है, बस यही कैफियत थी। भारी बदन की वजह से चूँकि कद ठिंगना मालूम होने लगा था, इसलिए उसका तकमला ऊँची तुर्की टोपी से कर दिया जाता था। कमर का फेर ज़रूरत से ज़्यादा, तोंद इस कदर बढ़ गई थी कि कमर में इजार बंद बांधने की ज़रूरत ही नहीं, बल्कि तकलीफ़ दे समझा जाता था और महज एक ग्रह को काफ़ी ख्याल किया जाता था। गर्मियों में तहमत बांधते थे। इसके पल्लू उड़सने के बजाय इधर उधर डाल लेते थे, मगर उठते वक्त बहुत एहतियात करते थे।
अव्वल तो कुतुब बने बैठे रहते थे। अगर उठना हुआ तो पहले अंदाज़ा करते थे कि फ़िलहाल उठने को मुलतवी किया जा सकता है कि नहीं। ज़रूरत ने बहुत ही मजबूर किया तो इजार बंद की ग्रह या तहमत के कोनों के उड़सने का दबाव तोन पर डालते थे। सर बहुत बड़ा था, मगर बड़ी हद तक इसकी सफ़ाई का इंतज़ाम कुदरत ने अपने अख्तियार में रखा था। जो थोड़े रहे सहे बाल थे, वो अक्सर निहायत एहतियात से साफ़ कर दिए जाते थे, वरना बालों की ये कगर सफ़ेद मुक्कैश की सूरत में टोपी के किनारों पर झालर का नमूना हो जाती थी। आँखें छोटी छोटी जरा अंदर को धसी हुई थी। भवे घनी और आँखों के ऊपर साया फगन थी। आँखों में गजब की चमक थी। वो चमक नहीं जो गुस्से के वक्त नमूदार होती है, बल्कि ये वो चमक थी जिसमें शोखी और जहानत कूट कूट कर भरी थी। अगर मैं उनको मुस्कुराती हुई आँखें कहूँ तो बेजा ना होगा। कल्ला जबड़ा बड़ा ज़बरदस्त पाया था, क्योंकि दहाना भी बड़ा था और पेट के मुहित ने सांस के लिए गुंजाइश बढ़ा दी थी। इसलिए निहायत ऊँची आवाज़ में बगैर खींचे बहुत कुछ कह जाते थे। आवाज़ में गरज थी, मगर लोच के साथ कोई दूर से सुने तो ये समझे कि मौलवी साहब किसी को डांट रहे हैं, लेकिन पास बैठने वाला हँसी के मारे लौट रहा हो। जोश में आकर जब आवाज़ बुलंद करते थे तो मालूम होता था कि तुरम बज रहा है, इसलिए बड़े बड़े जलसों पर छा जाते थे। नाक किसी कदर छोटी थी और नथने भारी। ऐसी नाक को गवारों की इस्तलाह में गाजर और दिल्ली वालों की बोलचाल में फुल्की कहा जाता है। गो मतानत छूकर नहीं गई थी, लेकिन जिस्म के बोझ ने रफ्तार में खुद ब खुद मतानत पैदा कर दी थी। दाढ़ी बहुत छिदरी थी एक एक बाल बाआसानी गिना जा सकता था। दाढ़ी की वजह कुदरत ने खुद फ्रेंच फ़ैशन बना दी थी।
सफ़ा नंबर बासठ।
उन्होंने अपने बारे में बताया, लो भाई, हम बहुत गरीब लोग थे, न खाने को रोटी, न पहनने को कपड़ा। तालीम का शौक था, इसलिए फिरता फिराता पंजाबियों के कटरे की मस्जिद में आकर ठहर गया। यहाँ के मौलवी साहब बड़े आलिम थे, उनसे पढ़ता और तवक्कल पर गुजारा करता।
मौलवी साहब के दो चार शागिर्द भी थे। उन्हें भी पढ़ाते और मुझे भी पढ़ाते। दिन रात पढ़ने के सिवा कुछ काम न था। थोड़े से दिनों में मैंने कलाम मजीद पढ़कर अदब पढ़ना शुरू किया। चार बरस में मुअल्लक़ात पढ़ने लगा। गो मेरी उम्र बारह साल की थी, मगर कद छोटा होने की वजह से नौ दस बरस का मालूम होता था। पढ़ने के अलावा मेरा काम रोटियाँ समेटना था। सुबह हुई और मैं छड़ी हाथ में लेकर घर घर रोटियाँ जमा करने निकला। किसी ने रात की बची हुई दाल ही दे दी, किसी ने कीमे की लुख्ती ही रख दी, किसी ने दो तीन सूखी रोटियों ही पर टरखा दिया। गरज रंग बिरंग का खाना जमा हो जाता। मस्जिद के पास ही अब्दुल खालिक साहब का मकान था। अच्छे खाते पीते आदमी थे। उन्हीं के बेटे डिप्टी अब्दुल हामिद हैं, जो सामने वाले मकान में रहते हैं। उनके यहाँ मेरा कदम रखना मुश्किल था। इधर मैंने दरवाजे में कदम रखा, उधर उनकी लड़की ने टांग ली। जब तक सेर दो सेर मसाले मुझसे ना पिसवा लेती, न घर से निकलने देती और न रोटी का टुकड़ा देती। खुदा जाने कहाँ से मोहल्ले भर का मसाला उठा लाती थी। पीसते पीसते हाथों में गट्टे पड़ गए थे। जहाँ मैंने हाथ रोका और उसने बट्टा उंगलियों पर मारा। बाखुदा जान से निकल जाती थी। मैंने मौलवी साहब से कई दफ़ा शिकायत भी की, मगर उन्होंने टाल दिया। खबर नहीं मुझसे क्या दुश्मनी थी। ताकीद कर दिया करते थे कि अब्दुल खालिक साहब के मकान में ज़रूर जाना। बहरहाल इस मारा धाड़ी से रोज़ाना वहाँ जाना पड़ता था और रोज यही मुसीबत झेलनी पड़ती थी। तुम समझे भी ये लड़की कौन थी? मियाँ, ये लड़की वो थी जो बाद में हमारी बेगम साहिबा हुई। जब सोचता हूँ तो पिछला नक्शा आँखों के सामने आ जाता है और बेइख्तियार हँसी आ जाती है। अक्सर हम दोनों पहली बातों को याद करते और खूब हँसते थे। खुदा गरीक रहमत करे, जैसी बचपन में शरीर थी, वैसी ही जवानी में गरीब हो गईं।
सफ़ा नंबर तिरसठ।
एक रोज जो कश्मीरी दरवाजे की तरफ़ गया तो क्या देखता हूँ कि दिल्ली कॉलेज में बड़ा हुजूम है। कॉलेज वहाँ था जहाँ अब गवर्नमेंट स्कूल है। मैं भी भीड़ में घुस गया। मालूम हुआ कि लड़कों का इम्तिहान लेने मुफ्ती सदरुद्दीन साहब आए हैं। हमने कहा, चलो, हम भी चलें। बरामदे में पहुँचा। कद छोटा था। लोगों की टांगों में से होता हुआ घुस घुसाकर कमरे के दरवाजे तक पहुँच ही गया।
देखा कि कमरे के बीच में मेज बिछी है। उसके सामने कुर्सी पर मुफ्ती साहब बैठे हैं। एक लड़का आता है, उससे सवाल करते हैं और सामने कागज़ पर कुछ लिखते जाते हैं। मेज के दूसरे पहलू की कुर्सी पर एक अंग्रेज़ बैठा है। ये मदरसे के प्रिंसिपल साहब थे। हम तमाशे में महू थे कि साहब किसी काम के लिए उठे। चपरासियों ने रास्ता साफ़ करना शुरू किया। जो लोग दरवाज़ा रोके खड़े थे, वो किसी तरह पीछे हटते ही नहीं थे। चपरासी ज़बरदस्ती धकेल रहे थे। गरज इस धक्का पेल में मेरा अकीला हो गया। दरवाजे के सामने संगे मरमर का फर्श था। उस पर से मेरा पाँव रपटा और मैं धम से गिरा। इतनी देर में प्रिंसिपल साहब भी दरवाजे तक आ गए थे। उन्होंने जो मुझे गिरते देखा तो दौड़कर मेरी तरफ़ बढ़े। मुझे उठाया। पूछते रहे, कहीं चोट तो नहीं आई?
सफ़ा नंबर चौंसठ।
उनकी शफकत आमेज बातें अब तक मेरे दिल पर कालंकश फिलहज्र हैं। बातों ही बातों में पूछा, मियाँ साहबजादे, क्या पढ़ते हैं? मैंने कहा कि मुअल्लकात। उनको बड़ा ताज्जुब हुआ, फिर पूछा, मैंने फिर वही जवाब दिया। मेरी उम्र पूछी, मैंने कहा, मुझे क्या मालूम? वो मेरा हाथ पकड़कर बजाय अपने काम को जाने के सीधा मुझको मुफ्ती साहब के पास ले गए और कहने लगे, मुफ्ती साहब, ये लड़का कहता है मैं मुअल्लकात पढ़ता हूँ। जरा देखिए तो सही सच कहता है या यूँ ही बातें बनाता है। मुफ्ती साहब ने कहा, बोलो तो क्या पढ़ता है? मैंने कहा, मुअल्लकात। कहने लगे, कहाँ पढ़ता है? मैंने कहा, पंजाबियों के कटरे की मस्जिद में। फिर कहा, मुअल्लकात दूँ, पढ़ेगा? मैंने कहा, जी, लाइए। उन्होंने मेज पर से किताब उठाई और मेरे हाथ में दे दी और कहा, यहाँ से पढ़। जिस शेर पर उन्होंने उंगली रखी थी, वो मुअल्लकात से उम्रो बिन कुलसूम का शेर था। उसे मैंने पढ़ा और माने बयान किए। उन्होंने तरकीब पूछी। वो बयान की मुफ्ती साहब बहुत चकराए। पूछने लगे, तुमको कौन पढ़ाता है? मैंने कहा, मस्जिद के मौलवी साहब। कहा, मदरसे में पढ़ेगा? मैंने जवाब दिया, जी ज़रूर पढ़ूँगा। मुफ्ती साहब ने कागज़ उठाकर चंद सतरें लिखीं और प्रिंसिपल साहब को देकर कहा, इसको प्रेसिडेंट साहब के पास पेश कर देना। हम वहाँ से निकलकर अपने घर आए। मौलवी साहब से कुछ न कहा। कोई सात आठ रोज के बाद कॉलेज का चपरासी उसी मौलवी साहब के पास एक कागज़ दे गया। उसमें लिखा था कि Nazeer Ahmed को कॉलेज में दाखिल करने की इजाज़त हो गई है। कल से आप उसे कॉलेज में आने की हिदायत कर दीजिए। उसका वजीफा भी हो गया है। चपरासी तो ये हुक्म दे चलता बना। मौलवी साहब ने मुझे बुलाया, खत दिखाया और पूछा, ये मामला क्या है? मैंने कुछ जवाब ना दिया। जब जरा सख्ती की तो तमाम वाकया बयान किया। वो बहुत खुश हुए और दूसरे रोज ले जाकर मेरा हाथ प्रिंसिपल साहब के हाथ में दे दिया। उस जमाने में सैयद अहमद खान फारसी की जमात में थे, मुंशी ज़काउल्ला हिसाब की जमात में और प्यारे लाल अंग्रेज़ी की जमात में पढ़ते थे। मैं अरबी की जमात में शरीक हुआ।
सफ़ा नंबर पैंसठ।
मैंने कहा, मौलवी साहब, आपकी जमात कहाँ बैठती थी? कहने लगे, प्रिंसिपल साहब के कमरे के बाजू में जो छोटा कमरा है, उसमें हमारी जमात थी। दूसरे पहलू में जो कमरा है, उसमें फारसी की जमात। दानी ने कहा, मौलवी साहब, आपके अख्तियारी मजामीन क्या थे? मौलवी साहब हंसे और कहा, मियाँ दानी, हम पढ़ते थे, आजकल के तालिब इल्मों की तरह घास नहीं काटते थे। मौलवी साहब इस फिक्रे का बहुत इस्तेमाल करते थे। अरे भाई, एक ही मजमून की तकमील करना दुश्वार है। आजकल पढ़ाते नहीं, लादते हैं। आज पढ़ा, कल भूले। तुम्हारी तालीम ऐसी दीवार है जिसमें गारे का भी रद्दा है, ठीकरियाँ भी घुसेड़ दी हैं, मिट्टी भी है, पत्थर भी है, कहीं चूना और ईंट भी है। एक धक्का दिया और उड़ा उड़ा धम गिर गई। हमको उस जमाने में एक मजमून पढ़ाते थे, मगर उसमें कामिल कर देते थे। पढ़ाने वाले भी ऐरे गैरे पुचकैयां नहीं होते थे। ऐसे ऐसे को छाटा जाता था जिनके सामने आजकल के आलिम महज काठ के उल्लू हैं। मौलवी साहब को अपने तर्जुमे पर बड़ा नाज था और अक्सर उसका जिक्र फखरिया लहजे में किया करते थे। उर्दू अदब में उनकी जिन तसनीफ़ात ने धूम मचा रखी है, उनके नज़दीक वो बहुत मामूली थीं। वो कहा करते थे, मेरी तमाम उम्र का सिला कलाम मजीद का तर्जुमा है। इसमें मुझे जितनी मेहनत उठानी पड़ी है, इसका अंदाज़ा कुछ मैं ही कर सकता हूँ।
एक एक लफ्ज के तर्जुमे में मेरा सारा सारा दिन सर्फ हो गया। मियाँ सच कहना कैसा मुहावरे की जगह मुहावरा बैठाया है। हमने कहा, मौलवी साहब, बैठाया नहीं, ठूंसा है। जहाँ ये फुकरा कहा, मौलवी साहब उछल पड़े। बड़े खफा होते और कहते, कल के लौंडो, मेरे मुहावरों को गलत बताते हो। अरे मियाँ, मेरी उर्दू का सिक्का तमाम हिंदुस्तान पर बैठा हुआ है। खुद लिखोगे तो ची बोल जाओगे। मौलवी साहब ने कई मर्तबा इस आजिज पर भी रकमी हमले किए, लेकिन ये जरा टेढ़ा मुकाबला था। एक छोड़ कई किताबें मौलवी साहब से ऐंठी, कभी एक पैसा ना दिया। ये नहीं कि खुदा ना ख्वास्ता वादा करता और रकम न देता था, ये कि उस वक्त तक किताब लेता ही ना था। जब तक मौलवी साहब खुद ना फरमा देते कि अच्छा भाई तो यूँ ही ले जा, मगर मेरा पीछा छोड़ दे। मेरी तरकीब ये थी कि पहले किताब पर कब्जा करता। मौलवी साहब किताब की कीमत मांगने में हुज्जत करते, वो जवाब देते, मैं उसका जवाब देता। रिव्यू के लिए जो किताबें आती थीं, वो तो हमारे बाप दादा का माल थीं। किताबें तो किताबें, मैंने तो मौलवी साहब की एलएलडी की गौन पर भी कब्जा करने का फ़िक्र किया था। हैदराबाद आने के थोड़े ही दिनों बाद मालूम हुआ कि उस चहकते हुए बुलबुल ने इस गुलशन दुनिया से कूच किया। जब कभी दिल्ली जाता हूँ तो मौलवी साहब के मकान पर ज़रूर जाता हूँ। अंदर कदम नहीं रखता, मगर बाहर बड़ी देर तक दीवार से लगकर दरवाजे को देखता हूँ और रह रहकर ज़ौक का ये शेर जबान पर आता है। ये चमन यूँ ही रहेगा और सारे जानवर अपनी अपनी बोलियाँ सब बोल कर उड़ जाएँगे। अल्लाह बस बाकी हूस।
सफ़ा नंबर छियासठ। मश्क। लफ्ज़ मानी। हुलिया।
शक्ल, सूरत,
तकमला।
तकमील।
कुतुब बने बैठे रहते।
औलिया अल्लाह में कुछ लोग कुतुब के दर्जे पर हुए हैं। उनके बारे में कहा जाता है कि वो अपनी जगह यानी अपने घर से कहीं बाहर नहीं जाते। इसीलिए फारसी में कहावत है, कुतुब अज जानमी जम्बत, कुतुब अपनी जगह से नहीं हिलता।
मुरमुरा,
भुने हुए चावल,
मुकैश,
सोने चांदी के तार,
साया फगन,
साया डालने वाला,
नमूदार,
ज़ाहिर नुमाया,
शोखी,
चुलबुलापन,
ज़हानत,
दिमाग की तेज़ी, जहन,
मुहीत,
फैलाव, इहाता किया हुआ।
इस्तिलाह,
किसी अमली या फ़नी शोबे का कोई लफ्ज़ जिसे आम मानों के अलावा ख़ास मानों में इस्तेमाल किया गया हो।
मतानत,
संजीदगी, वक़ार, भारीपन,
वज़ा,
ढंग,
तवक्कल,
खुदा पर भरोसा करना।
मुअल्लक़ात,
मुअल्लक़ की जमा कहा जाता है कि कदीम अरब में तरीक़ा था कि हर साल की शायरी के सबसे अच्छे नमूनों को खाना काबा के दरवाजे पर आवेज़ां कर दिया जाता था। उन नज़मों को जो कसीदे की हैयत में होती थीं, मुअल्लक़ात यानी लटकाई हुई कहा जाता है। इनकी तादाद सात बताई गई है।
अम्र बिन कुलसूम,
अरबी का मशहूर शायर। अम्र में ऐन पर ज़बर और मीम पर जज़म है और वाव नहीं पढ़ा जाता, यानी अमरों को अम्र पढ़िए।
कालंकश फिल हज्र,
पत्थर पर बनाए हुए नक्श की तरह, लिहाजा जो बात कभी भुलाई ना जा सके।
पचकुइयाँ।
मुख्तलिफ़ रंगों से रंगा हुआ वो जानवर जिसके चारों पैर और माथा सफ़ेद हो।
हुज्जत,
दलील, बहस,
रिव्यू।
तबसरा।
सफ़ा नंबर
सड़सठ।
गौर करने की बात।
इस मजमून में Nazeer Ahmed की शक्ल, सूरत, वज़ क़ता और हुलिये को बड़े दिलचस्प अंदाज में पेश किया गया है। ये बात भी अहम है कि Nazeer Ahmed ने तालीम किस कदर मशक्क़त से हासिल की।
मजमून में Nazeer Ahmed के ज़माने की मयारी और मुफीद तालीम के मुख्तलिफ़ पहलुओं को भी पेश किया गया है। सफ़ा नंबर अड़सठ। सवालों के जवाब लिखिए। सवाल नंबर एक।
Nazeer Ahmed की शख्सियत के दिलचस्प पहलुओं को अपने अल्फाज में लिखिए।
सवाल नंबर दो।
Nazeer Ahmed ने अपने बचपन के किन वाक़यात को लुत्फ़ लेकर बयान किया है बताइए।
सवाल नंबर तीन।
Nazeer Ahmed के साथ पढ़ने वालों में कौन-कौन से अदीब शामिल थे?
सवाल नंबर चार।
Nazeer Ahmed ने आजकल की तालीम की कौन-कौन सी खामियां बताई हैं?
सफ़ा नंबर उनहत्तर। अमली काम।
इस सबक का बगौर मुताला कीजिए और बताइए कि आपको Nazeer Ahmed की कौन सी बातें सबसे अच्छी लगी हैं।
सबक में जहाँ मज़ाहिया अंदाज़ इख्तियार किया गया है, उसकी निशानदेही कीजिए।
सबक का खुलासा तहरीर कीजिए।
इस सबक में जो मुहावरे इस्तेमाल हुए हैं, उन्हें तलाश करके लिखिए।
इसी के साथ नवाए उर्दू भाग एक का छठा सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक सात आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.